हेलो भाई, नमस्कार, राम राम, कैसे हो सभी? I hope कि अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। जैसे कि बच्चों आप सभी को पता है कि DSSSB की वैकेंसीज आने वाली है, ठीक है। सारे बच्चे जानते हैं कि DSSSB की 2023 के अंदर वैकेंसीज आने वाली है। लगभग बच्चों 16,000 प्लस जो है वो पद हमारे खाली है DSSSB के अंदर, जो नोटिफिकेशन आप लोगों ने देख भी लिया होगा, अगर वीडियो नहीं देखी है तो आप जाकर के वीडियो देख सकते हैं। लगभग बच्चों सोलह हज़ार, साढ़े सोलह हज़ार, सोलह हज़ार पाँच सौ कुछ पद जो है वो DSSSB के अंदर वैकेंट है। यानी इन वैकेंट पद के ऊपर अभी हमारी जो वैकेंसीज है वो आने वाली है, जिसके अंदर सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज दिखाई दे रही थी प्यारे बच्चों, वो दिखाई दे रही थी हमारी TGT के अंदर। ठीक बात है ना। चलिए तो बच्चों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि TG, जो DSSSB का जो एग्ज़ाम होता है उस एग्ज़ाम के अंदर जो आपका पार्ट वन रहता है, दो पेपर होते हैं आप लोग जानते हैं। जो पहला पेपर रहता है उसके अंदर हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं, उनके लिए आपको कैसे तैयारी करनी है। बच्चे अगर आप DSSSB की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपका अपना चैनल है। समय समय पर हम लोग पूरा DSSSB तक जो हेल्प होगी हम लोग समय समय पर आपको गाइड करते रहेंगे, कहाँ से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कितना हम पढ़ा रहे हैं आपको, जितना हो सकेगा तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए हेल्प करने के लिए तैयार है। बस आप लोगों से इतनी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें, ठीक है, बाकी बच्चों के पास जो DSSSB की तैयारी कर रहे हैं। जितने ज़्यादा बच्चे आएंगे उतना हौसला बढ़ेगा यार। खैर आइए आते हैं पॉइंट पर आते हैं। आज की इस वीडियो में हम यही पढ़ने वाले हैं। देखिए बच्चों अगर हम बात करें DSSSB की, तो DSSSB के अंदर आपको पता है दो पेपर होते हैं, ठीक है। तो जो पहला पेपर रहता है सौ नंबर का, ठीक है, जिसके अंदर हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं। आपका मोस्ट स्कोरिंग जो पार्ट होता है ना वो आपका यही रहता है भाई, ठीक है। हंड्रेड क्वेश्चन जो होते हैं यही आपका मोस्ट स्कोरिंग पार्ट होता है। एक बात और बता दो बच्चों कि जो DSSSB की वैकेंसी अभी तक नहीं आई है, वैकेंसी आने वाली है, हो सकता है अगले महीने आ जाए, हो सकता है उससे अगले महीने आए, ठीक है ना। तो आपको अभी से तैयारी करना शुरू कर देना है, क्योंकि syllabus बड़ा है, मुश्किल नहीं है लेकिन बड़ा है, ठीक है। ये बात मैं पहले। दूसरी बात है बच्चों, एज है वो जब वैकेंसी आएगी तब मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, कि क्या एज है, किसमें कितना रिलैक्सेशन है। तीसरी बात बच्चों, DSSSB का जो फॉर्म है वो सिर्फ वही बच्चा आप दे सकता है जिसका सीटेट क्वालिफाई है, है ना, जिसका क्या है, सीटेट क्वालिफाई है, सिर्फ वही बच्चा DSSSB में फॉर्म अप्लाई कर सकता है। पहली बात तो ये, ठीक है। जैसे वैकेंसी आएगी, कब फॉर्म फिल होंगे, कब क्या होगी, ये चीज़ें आपको इसी चैनल के ऊपर समय समय पर मिलती रहेगी, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा हर एक चीज़ ट्रस्टवर्दी आप लोगों के लिए लेके आऊं, लेकिन तैयारी आपको अभी करनी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि बच्चों आगे इलेक्शन आना है और ये साल जो है ये भर्तियों का साल है। इस साल में ये मैक्सिमम भर्तियां करेंगे, आगे इलेक्शन आने हैं, तो आप लोग अपनी तैयारी जो है वो सुचारू रूप से अभी से स्टार्ट कर दीजिए।
आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि पेपर फर्स्ट जो रहेगा आपका, पार्ट वन जो रहेगा, जिसके अंदर हंड्रेड क्वेश्चन है, इन हंड्रेड क्वेश्चन की तैयारी कैसे करें। तो बच्चों अगर हम बात करें इसके अंदर, इन हंड्रेड क्वेश्चन के अंदर कौन कौन सा पोर्शन आपका पेपर में आएगा, तो बच्चों एक बार उनकी बात कर लेते हैं, फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे तैयारी करनी है, कहां से क्या पढ़ना है, ठीक है। बाकी आपकी जो भी क्यूरी हो मुझे इंस्टाग्राम Mandeep Godara ऑफिशियल पर मैसेज करके बता दीजिएगा, मैं आपकी उसी क्यूरी के ऊपर या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, अगले वीडियो में उसी चीज़ के ऊपर लेके आऊंगा, ठीक है बच्चों। अब बच्चों यहाँ पर रहते हैं हंड्रेड क्वेश्चन और हमारे हंड्रेड क्वेश्चन को पांच पार्ट में बांटा जाता है, पांच भागों में बांटा जाता है, यानी फाइव पार्ट्स के अंदर इनको डिवाइड किया जाता है, ठीक है। इसके अंदर रहते हैं बीस क्वेश्चन रहते हैं अपने मैथमेटिक्स के, यानी क्वांट कह लो इसे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मैथमेटिक्स के रहते हैं। बीस क्वेश्चन रहते हैं प्यारे बच्चों, वो रहते हैं हमारे रीजनिंग के रहते हैं। बीस क्वेश्चन हमारे इंग्लिश के रहते हैं। बीस क्वेश्चन ही हमारे किसके रहते हैं प्यारे बच्चों, हिंदी के रहते हैं। और भाई साहब बीस क्वेश्चन ही हमारे किसके रहते हैं, जनरल अवेयरनेस के रहते हैं। बीस क्वेश्चन हमारे किसके रहते हैं, जनरल अवेयरनेस के रहते हैं। तो टोटल आपके हंड्रेड क्वेश्चन हो जाते हैं। अब इन हंड्रेड क्वेश्चन में कहां से क्या पढ़ें सर, कौन सी किताब पढ़ें, कहां से पढ़ें, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं सर, बच्चे ना वो चीजें पढ़ने लग जाते हैं जिनकी जरूरत नहीं होती, <clears throat> है ना। तो मैं एक एक करके स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीजें समझाऊंगा। आइए बच्चों सबसे पहले बात करते हैं इस वाले सेक्शन की, मैथमेटिक्स की सेक्शन की बात करते हैं। तो बच्चों अब बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनको मैथ बैकग्राउंड से नहीं है, जिस तरह PRT वाले बहुत सारे बच्चे हैं, TGT वाले, एसएसटी वाले बहुत सारे बच्चे हैं, तो वो मैथ बैकग्राउंड से नहीं है, उनको मैथ कहाँ से पढ़ना है। पहली बात तो बच्चों आपको एडवांस मैथ नहीं पढ़ना, ठीक है ना। एडवांस मैथ के पीछे आप अपना टाइम खराब ना करें, रिक्वेस्ट आप लोगों से, एडवांस मैथ के पीछे अपना टाइम खराब ना करें। आपको पढ़ना है सिर्फ और सिर्फ अर्थमेटिक, है ना, सिर्फ और सिर्फ को आपको अर्थमेटिक पढ़ना है, जिसके अंदर आपका परसेंटेज है, प्रॉफिट लॉस है, ठीक है, रेशियो प्रोपोर्शन है, नंबर सिस्टम है, एडवांस की तरफ थोड़ा सा जाएं तो मेंसुरेशन वगैरह है, ठीक है। आप लोग ज़्यादा हाई लेवल की चीज़ें ना पढ़ें तो ही ज़्यादा बेटर रहेगा। अब सर ये मैथ पढ़े कहाँ से? बच्चों मैथ के लिए आपके बहुत सारे सोर्स हैं, है ना। मैथ के लिए बच्चों एक राकेश यादव के क्लास नोट्स आते हैं, राकेश यादव सर के बहुत अच्छे क्लास नोट्स हैं, आप उनको पढ़ सकते हैं। या तो यूट्यूब के ऊपर आपको बहुत सारी बेहतरीन वीडियोस मिल जाएगी। साहिल सर की वाईफाई स्टडी मेरे को बहुत अच्छा लगता है, वो सर जो पढ़ाते हैं, ठीक है, आप उनसे वीडियोस देख सकते हैं। आपको यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी। हाँ, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना है, आपको सोर्स एक रखना है, भटकना नहीं है भाई, क्योंकि बच्चों के अंदर सबसे बड़ी गलती क्या रहती है हमारे अंदर कि हम लोग भटकते रहते हैं, एक जगह, दूसरी जगह, तीसरी जगह, चौथी जगह, पांचवी जगह, सातवीं जगह, आठवीं जगह, है ना। अब कुछ बच्चे होते हैं जिस तरह मान लो, अब बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो बीस क्वेश्चन के लिए, है ना, गगन प्रताप सर का बैच ले लेंगे, है ना, राकेश यादव सर का बैच ले लेंगे, अभिनय शर्मा सर का मैथ ले लेंगे। मैं ये नहीं कहता अच्छा नहीं पढ़ाते, बट बच्चों वो एसएससी सीजीएल लेवल का पढ़ाता है, आपको उतना नहीं पढ़ना है। आप गगन प्रताप सर का मैथ लेके जाएंगे तो आपका छह महीने के अंदर तो मैथ का सिलेबस नहीं हो पाएगा, कैसे आप कर लोगे?
आपको एक दिन में एक टॉपिक करना है, मैक्सिमम से मैक्सिमम दो दिन लगा दो उसके अंदर, सिंपल पढ़ना है। एक बच्चों केडी कैंपस की बुक आती है अर्थमेटिक की, ठीक है, छोटी सी बुक होती है, इतनी सी पतली सी बुक होती है, आप उस बुक को ले आओ प्रैक्टिस करने के लिए। आप प्रैक्टिस के लिए आर एस अग्रवाल ले आओ, ठीक है, वो भी अच्छी बुक है। मतलब सिंपल सा आपको अर्थमेटिक पढ़ना है। आपको ये मान के चलना है कि भाई मुझे ना, मुझे इन 20 क्वेश्चन में से मुझे ना 15 से 17% मेरे ठीक होने चाहिए, ठीक है, मेरे 15 से 17% ठीक होने चाहिए, मुझे 20 के 20 नहीं चाहिए। सिंपल बात। अब आ जाते हैं बच्चों अगले सेक्शन पे। भाई देखिए ये मेरा ओपिनियन है, हो सकता है कुछ चीजें गलत हो, ठीक है, तो छोटा भाई समझ के माफ कर देना। अगली बात आती है बच्चों रीजनिंग के ऊपर। सर रीजनिंग के 20 क्वेश्चन आते हैं, इन 20 में से आपके बच्चों 18-19% ठीक होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि इसमें ज्यादातर कोई ज्यादा हैवी बैंकिंग वगैरह की रीजनिंग नहीं आती, जनरल रीजनिंग आती है, लॉजिकल रीजनिंग आती है। इसको आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। आप लोग कोई भी बच्चों कोई भी बुक उठा लीजिएगा रीजनिंग की, ठीक है, रीजनिंग की कोई भी एसएससी की बुक उठा लीजिए। एसएससी में रीजनिंग कोई अच्छे खास लेवल की आती नहीं है, ठीक ठाक लेवल होता है, ठीक है। इसके लिए आपको किसी प्रकार का कोई बैच वैच नहीं लेना है, ये आपका सिर्फ प्रैक्टिस से होगा। सर मैथमेटिक्स भी आपका प्रैक्टिस से होगा, अभी से आप इनको पढ़ना शुरू कर दीजिएगा, मैथमेटिक्स को भी और रीजनिंग को भी। रीजनिंग के लिए सिंपल सी बात है बच्चों, रीजनिंग बच्चों को वैसे आती भी है, बहुत सारे बच्चों को आती है, जनरल कंपटीशन वालों को आती है। आप कोई भी एसएससी की बुक उठा लीजिएगा रीजनिंग की, या फिर मैं तो कहूंगा एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लीजिएगा रीजनिंग के, इसमें ही काम चल जाएगा अपना, ठीक है। अब आते हैं बच्चों अगला जो सेक्शन रहता है वो आता है अपना इंग्लिश का। किसका सेक्शन आता है बच्चों? इंग्लिश का। इंग्लिश के बच्चों 20 में से आपके ये मान के चलो कि आपको ना 15 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है, 20 में से 15 क्वेश्चन। एक बात बताता हूं बच्चों, इस पेपर के अंदर नेगेटिव मार्किंग है 0.25 की, इस बात का ध्यान रखना, आपकी नेगेटिव मार्किंग है 0.25 की। तो आपको कभी भी तुक्का लगा के नहीं चलना है, किसी भी पेपर में किसी भी पर्सन पे तुक्का नहीं लगाना है। हाँ, अगर आप दो में डाउट है, दो ऑप्शन में आपको डाउट है कि सर ये हो सकता है, ये हो सकता है, वहां आप रिस्क ले सकते हैं। ऐसा नहीं सर हम sir A B C D A C भर दो, ये नहीं करना भाई, है ना, आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, नहीं तो आप बहुत पीछे चले जाएंगे, ठीक है। <clears throat> दूसरा बात है इंग्लिश के लिए बच्चों, इंग्लिश के लिए बुक आती है नीतू सिंह मैम की, आप वो बुक प्लिंथ टू पैरामाउंट जो है और वॉल्यूम 2 जो है उसमें कंप्रीहेंशन वगैरह भी दे रखे हैं। आप नीतू सिंह मैम की या फिर एस पी बख्शी की एक किताब आती है, आप कोई भी किताब देख लीजिएगा, ठीक है। आप मेरी भी इंग्लिश की क्लासेज यूट्यूब पे चलती रहती है, तो आप मेरी वो क्लासेज आप सर्च करोगे तो मेरी भी क्लासेज मिल जाएगी, वहां से अपना काम बन जाएगा, ठीक है। 15 क्वेश्चन अपने बन जाएंगे, वो इसके अंदर आपके वोकेबलरी सेक्शन भी आ जाएगा और ग्रामर का सेक्शन भी आ जाएगा और कंप्रीहेंशन भी आ जाएगा, ठीक है। मान लो कि इसके अंदर 5 क्वेश्चन नहीं आते, जो क्वेश्चन आपको नहीं आता ना उसको छोड़ देना है भाई, जो क्वेश्चन नहीं आता उसको छोड़ देना है, ज्यादा माथापच्ची नहीं करनी है। क्यों? क्योंकि भाई एक DSSSB का ना एक फंडा है, आज इसमें पहली बात तो ऑनलाइन पेपर होता है। क्या होता है इसके अंदर सर? ऑनलाइन पेपर होता है। अब ऑनलाइन पेपर होता है आपका, एक समय में एक ही सेक्शन खुलेगा। मान लो आपने मैथ वाला सेक्शन खोला तो मैथ वाले सेक्शन में आपने जितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने थे कर दिए, अब दोबारा आप इस सेक्शन पे नहीं जा सकते, ठीक है। तो कोशिश करना बच्चों 15 से 17 परसेंट आप लोग इसमें ठीक कर पाएं, तुक्के ज्यादा ना लगाएं। मैं पहले ही कह रहा हूं तुक्कों से बिल्कुल दूर रहे, बचे, और समय का भी ध्यान रखें बच्चों। आप लोगों को इस पे, इसके अंदर आपको इस पूरे 100 क्वेश्चन के अंदर भाई साहब 100 क्वेश्चन के अंदर आपको मैक्सिमम बच्चों 70 मिनट लगाने हैं, है ना। मैक्सिमम कितने मिनट लगाने हैं आपको? 70 मिनट लगाने हैं, 70 मिनट से ज्यादा नहीं लगाने हैं आपको। इस बात का आपको ध्यान रखते हुए चलना है कि 70 मिनट से ज्यादा समय इस पेपर के अंदर ना लगे। 50 मिनट कम से कम आप अपने सब्जेक्ट के लिए बचा के जरूर रखें, क्योंकि पहले ये सेक्शन आता है और बच्चा इसी में अपना एक डेढ़ घंटा लगा देता है, डेढ़ घंटा लग जाएगा तो फिर आगे वाले के लिए अपने पास समय नहीं बचेगा, आधा घंटा बचेगा, फिर उसमें आसान सवाल भी गलत कर देते हैं हम लोग, इसीलिए हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाता। मैं पहले ही कह रहा हूँ पेपर आसान आता है लेकिन थोड़ा लेंदी होता है और हम लोग क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा होते हैं और हम लोग इन क्वेश्चन के अंदर ही मैथमेटिक्स और रीजनिंग इनके अंदर हमारा टाइम ज़्यादा लगा देते हैं। तो इनके अंदर आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, इन दोनों के अंदर आपको 20-20 मिनट ही लगाने हैं ज़्यादा से ज़्यादा। इन दोनों को मिलाकर के आपको 40 मिनट, 40 मिनट का ही समय आप दोनों, इन दोनों को सेक्शन को देना है। इंग्लिश में आपका 10 से 12 मिनट के अंदर आपका हो जाएगा। मेरे को पता है, आता है तो ठीक है, नहीं आता तो ज़्यादा <laughs> दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। आती है बच्चों हिंदी की बात, अब करते हैं हिंदी की बात। गुरुजी हिंदी, हिंदी के भी भाई 20 क्वेश्चन आएंगे। अब हिंदी के अंदर भी 20 में ये मानो कि आपको 17-18 क्वेश्चन नंबर तो लेने ही लेने पड़ेंगे, ठीक है, मतलब इतने क्वेश्चन तो आप कर लोगे। अब इसके लिए क्या करें सर? इसके लिए बच्चे कोई भी ना हिंदी की कोई भी ग्रामर की किताब उठा लो, एक सौम्या करके कुछ किताब आती है ग्रामर की, ठीक है, वो उठा लो, या फिर बच्चों सिंपली 9th और 10th क्लास की जो सीबीएसई की ग्रामर है आप वो कर लो, ज्यादा चक्करों में मत पड़ो, ठीक है, सबके पास मिल जाएगी, कहीं भी मिल जाएगी, ग्रामर की बुक है, आप लोग 15 दिन में निपटा देंगे, ठीक है, कोई ज्यादा मुश्किल नहीं आती। अब बात आती है सर ये वाला सेक्शन, जनरल अवेयरनेस का जो सेक्शन आता है, इसके अंदर भी 20 क्वेश्चन आते हैं और बच्चे इसके चक्कर में पड़ जाते हैं सब। इसके अंदर हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, साइंस सब कुछ आता है, स्टैटिक जीके, करंट अफेयर्स। इस सेक्शन को ज्यादा सीरियस नहीं लेना है भाई। जनरली अगर आप थोड़े बहुत स्टैटिक जीके पढ़ लोगे, ठीक है, स्टैटिक जीके के कुछ टॉपिक्स हैं जो आए हुए हैं जो मैं आपको यूट्यूब पर करवा दूंगा, ठीक है। साथ के साथ बच्चों आप कोई भी करंट अफेयर्स की वीडियोस देखते रहें, मंथली करंट अफेयर्स की वीडियोस आती है यूट्यूब के ऊपर, तो आप लोग मंथली करंट अफेयर की वीडियोस देख लें, है ना, तो उसमें काम चल जाएगा। तो अपना जनरल से अब 20 में से बच्चों इसमें अगर आप 10 क्वेश्चन भी करते हैं ना तो अपना काम बन जाएगा। इस पेपर के अंदर आपको मैक्सिमम स्कोर करना है।
इस पेपर के अंदर आपको मैक्सिमम स्कोर करना है, यही आपकी कट ऑफ तक लेके जाएगा, ठीक है ना। तो अब हुआ कितना, देखो जीए के ऊपर, जनरल अवेयरनेस के ऊपर आपको ज़्यादा सीरियस नहीं होना है बच्चों, ये बहुत बड़ा सिलेबस होता है, बड़ा वास्ट सिलेबस होता है। इसके बजाय आप इसके ऊपर, हिंदी के ऊपर, आप लोग इंग्लिश के ऊपर और रीजनिंग के ऊपर, इन तीनों चीज़ों के ऊपर अगर आप ज़्यादा फोकस कर लेते हैं तो बच्चों अपना काम बन जाता है, है ना। अब मान लो इसके अंदर बच्चों तीनों के अंदर बात करें, इसके अंदर आपके 18-19 परसेंट आ जाएंगे, ठीक है। इसके अंदर आपके 15 क्वेश्चन जो होंगे वो आ जाएंगे, ठीक है। जनरल अवेयरनेस को टाइम भी नहीं देना है, इसको सिर्फ और सिर्फ आपको 10 मिनट का टाइम देना है। 10 मिनट से ज़्यादा टाइम इस वाले पोर्शन को नहीं देना है पेपर के दौरान। आप इसी तरीके से अपनी प्रैक्टिस करके करते हुए चलिएगा कि हमें इसको 10 मिनट से ज़्यादा समय नहीं देना है। वैसा ही 10-12 मिनट का समय आपको हिंदी को देना है भाई, ठीक है ना। इससे ज़्यादा समय बच्चों इन तीनों सेक्शन के लिए आ जाते हैं अपने 10-10 मिनट, 30 मिनट और 40 मिनट आ जाते हैं इन दोनों सेक्शन के लिए, क्योंकि ये थोड़ा सा लेंथी होता है। टोटल होते हैं बच्चों 100 क्वेश्चन होते हैं, आपको 70 मिनट में ही करना है, इस बात का आपको हमेशा याद रखना है। और नेगेटिव मार्किंग होती है बच्चों, ये आपको याद रखनी है। तो ये था हमारा पेपर फर्स्ट का, ठीक है। I hope कि आप लोगों को समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया तो वीडियो को आप दोबारा से देख सकते हैं। और वीडियो अगर अच्छी लगी है, ठीक है, मैंने मेरे अनुभव के आधार पर बहुत सारे विशेषज्ञों से मैंने सलाह लेकर के, बहुत सारे मैंने प्रीवियस ईयर पेपर को देखते हुए मैंने इन चीज़ों को इस वीडियो में ये सारा कंक्लूजन निकाल के आया हूँ। बहुत जल्दी बच्चों पेपर 2 सब्जेक्ट वाइज भी मैं वीडियोस बनाकर लेकर के आऊँगा, वो आप लोगों के रिस्पॉन्स के ऊपर डिपेंड है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और बाकी बच्चों को भी इन्फॉर्म करना। बहुत जल्दी हम लोग इसकी क्लासेस भी स्टार्ट करने वाले हैं। तो thank you so much. आपका अपना चैनल है भाई, कर दो सब्सक्राइब। कहाँ लेके जाओगे, हैं? <laughs> घर लेके जाओगे क्या इनको, है ना? यहीं रह जाना है सब कुछ, सब मोहमाया है। चलिए भाई, thank you so much, bye bye, tata. ख्याल रखिएगा अपना और खुश रहे, मुस्कुराते रहे।